दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जेन ऑस्टन की famous novel Pride and Prejudice के सारे कैरेक्टर्स को एक चार्ट बनाकर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है उन सभी बच्चों के लिए जिनके सिलेबस में प्राइड एंड प्रेजुडिस शामिल है। दोस्तों, बड़ी कमाल की वीडियो होने वाली है, सारे कैरेक्टर्स के कैरेक्टर स्केच बताऊँगा इस वीडियो में। शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, सबसे पहला कैरेक्टर है इस कहानी की हीरोइन एलिजाबेथ। दोस्तों, इस कहानी में हीरोइन हीरो से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके दो नाम है, एक तो एलिजा नाम है और एक लिजी। तो हो सकता है आपसे एमसीक्यूज में पूछा जाए कि बेनेट सिस्टर्स में कौन सी बहन का नाम लिजी था। तो सेकंड ओल्डेस्ट सिस्टर एलिजाबेथ दूसरी सबसे बड़ी सिस्टर थी और उसका नाम लिजी था। ये एक स्मार्ट, इंटेलिजेंट और अट्रैक्टिव लड़की है, लेकिन इसको एक प्राइड है। किस बात का प्राइड है? कि ये लोगों को अच्छा समझ सकती है कि किस तरीके से लोगों को एनालाइज करना है। लेकिन इसी प्रेजुडिस के चलते अक्सर ये लोगों को पहचानने में गलती कर जाती है कि लोग अगर ऐसा करते हैं तो क्यों करते हैं। जैसे कि इसने कहानी के मेन कैरेक्टर डर्सी को पहचानने में गलती कर दी थी। आखिर ये अपने प्रेजुडिस पर काबू पा ही लेती है। इसके लिए पैसा और सोशल स्टेटस उतना मायने नहीं रखता जितना उस टाइम की लड़कियों के लिए रखता था। और इसके लिए एक इंसान की इंडिपेंडेंस बहुत ज़रूरी है, इंसान की वर्च्यू ज़्यादा ज़रूरी है। ये इस कहानी के मेन कैरेक्टर डर्सी के लिए अट्रैक्टेड तो फील करती है, लेकिन फिर भी अपने प्रेजुडिस की वजह से उसको गलत समझती है और उसका विरोध करती है एक तरीके से। जैसा कि ये अपनी बड़ी बहन जेन से भी बोलती है कि तुम लोगों को बड़ा जल्दी पसंद कर लेती हो, तुम्हें किसी में कोई कमी नज़र नहीं आती, तुम्हारे हिसाब से तो इस दुनिया के सारे लोग बहुत अच्छे हैं और मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी तुम्हें किसी की बुराई करते हुए नहीं सुना। दूसरा कैरेक्टर है इस कहानी का हीरो फिट्स विलियम डर्सी। ये बंदा बेंगले का दोस्त है और जॉर्जियाना का भाई और लेडी कैथरीन का भतीजा। डर्सी बहुत अमीर इंसान है, लेकिन एक ईमानदार आदमी भी है। वैसे तो बहुत अच्छा आदमी है, लेकिन इसकी ज़रूरत से ज़्यादा क्लास कॉन्शियसनेस इसको घमंडी बनाती है, प्राइड बहुत है इसके अंदर। ले तो कहानी की शुरुआत में एलिजाबेथ इसको अट्रैक्टिव नहीं लगती, लेकिन बाद में इसको ये अट्रैक्टिव लगने लगती है और ये अपनी फीलिंग्स को एलिजाबेथ के सामने एक्सप्रेस करने में थोड़ा अनाड़ी आदमी है और ऊपर से फैमिली की बुराई करना वो एलिजाबेथ से बर्दाश्त नहीं होता। एलिजाबेथ का इसके लिए जो रूड बिहेवियर होता है ना, उसकी वजह से ये मजबूर हो जाता है कि अपने बिहेवियर को फिर से री एग्जामिन करे। जबकि हम बात करें जेन की, तो जेन एलिजाबेथ की बड़ी सिस्टर है। कह सकते हैं कुछ हद तक ये एलिजाबेथ से ज़्यादा खूबसूरत भी है और किसी में कोई बुराई नहीं देखती। ही शायद इसकी सबसे बड़ी कमी है कि इतना अच्छा भी इंसान को नहीं होना चाहिए कि किसी के बारे में वो कोई बुरा बुरी बात ना सोच सके। वो हमेशा इंसान की ब्राइट साइड को देखती है। भी एलिजाबेथ को किसी इंसान पर शक होता है, जैसे बिंगले की सिस्टर अच्छी नहीं है, तो वो बिंगले की सिस्टर्स का बीच बचाव करने लग जाएगी, कहेगी कि नहीं उनका ब्राइट साइड तो देखो। तभी तो एलिजा उससे बोलती है कि तुम कभी किसी में कोई दोष नहीं देखती, तुम्हारे हिसाब से दुनिया के सारे लोग अच्छे हैं। आता है जॉर्ज विकम।
जो इस कहानी का एंटेगनिस्ट है। विलन नहीं कहते, हम इसको एंटेगनिस्ट बोलते हैं। ये जो कैरेक्टर है हमारे सामने कहानी में पहली बार लोकल मिलिट्री रेजिमेंट का ऑफिसर बन के आया, मतलब मिलिट्री के अंदर है। देखने में हमें कहानी में ये पहले पहले जेंटलमैन टाइप का आदमी लगता है, लेकिन रियलिटी में ये एक झूठा है, हिपोक्रेट है और एक नंबर का अपॉर्चुनिस्ट आदमी है। क्योंकि जिस इंसान के अंदर वैल्यूज़ होंगी, मॉरल्स होंगी, वो कभी भी जवान लड़कियों के साथ में ऐसा सब कुछ नहीं करेगा जैसा विकम करता है। विकम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो एक यंग वुमन की रेपुटेशन, उसकी लाइफ बर्बाद कर दे, उसे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस कैरेक्टर को एक जुए की आदत है गंदी, जिसकी वजह से इसके ऊपर बहुत कर्जा हो गया है जो इसको चुकाना है कैसे भी। कहानी में कुछ एक मोमेंट ऐसा भी आता है जब एलिजाबेथ को इस बंदे के लिए अट्रैक्शन फील होता है। एलिजाबेथ को सच्चा लगता है ये आदमी, लेकिन बाद में वो समझ जाती है कि ये कैसा है। इसके बाद में इंपॉर्टेंट कैरेक्टर आता है मिसेस बेनेट का, जो एक चिड़चिड़ी और अजीब टाइप की औरत है। इस औरत की ज़िंदगी के सिर्फ दो ही मकसद हैं, बातें शातें करना और अपनी पांचों बेटियों की शादी करना अच्छे घरों में। इस लेडी को इस बात की कोई जानकारी नहीं है कि इसके कैरेक्टर में क्या कमी है, और अक्सर ये अपनी दोनों बड़ी बेटियों को, एलिजाबेथ और जेन को, अक्सर शर्मिंदा करती है। इसका कैरेक्टर हमें ये दिखाता है कि जब औरतों में लिटरेसी यानी पढ़ाई लिखाई की कमी होती है और खुद के बारे में सोचने की क्षमता कम होती है, तो उनके साथ में क्या होता है कि इनके अपोजिट इनके हस्बैंड मिस्टर बेनेट एक समझदार आदमी है, पढ़े लिखे आदमी है, जिनकी शादी ऐसी औरत के साथ में हो गई जो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, और शायद इसलिए मिस्टर बेनेट अपनी शादी को एक फेलियर मानते हैं। उनके हिसाब से सारी ज़िंदगी एक मजाक है और उनका फैमिली के किसी भी मामले में ना बोलना एक अलग-अलग सा स्वभाव दिखाता है कि लीडिया और विकम के मामले में भी उन्होंने कुछ नहीं बोला। एक खूबी है इनके अंदर कि मजाक अच्छा कर लेते हैं और जानबूझकर अपनी बीवी को परेशान करते हैं मजाक कर करके, लेकिन एक बाप के रूप में वो फेल कर जाते हैं और अपने बेटियों को भी यही सलाह देते हैं कि शादी ना करो तो बेटर है, शादी की चिंताओं से पीछे हट जाओ एक तरीके से। कैरेक्टर आता है चार्ल्स बिंगले का, जिसकी शादी जेन के साथ में होने वाली थी और ये डर्सी का दोस्त है। दोनों की शादी, जेन और बिंगले की शादी, इस कहानी में सेंट्रल पोजीशन होल्ड करती है। कहने का मतलब, मतलब इनकी कहानी सबसे मेन है इसके अंदर। कहानी में भले ही सेंट्रल कैरेक्टर की तरह रखा है जेन ऑस्टन ने इनको, लेकिन स्पेशली कहानी टिकी रहती है एलिजाबेथ और डर्सी पर। बहुत ही केयरफुली डिजाइन किया है यहाँ पर इन कैरेक्टर्स को। जेन ऑस्टन ने इतने सिंपल कैरेक्टर्स रखे हैं, ये दोनों की दोनों हंसते रहते हैं आपस में, मतलब कभी भी ऐसे लड़ाई नहीं होती इनमें जैसे एलिजाबेथ और डर्सी के बीच में होती है। की वजह से ये ठीक तो लगते हैं कैरेक्टर्स, लेकिन कहानी में इंटरेस्ट पैदा नहीं कर पाते। देखो, ऊपर की दोनों बहनों के अलावा तीसरी जो बहन इंपॉर्टेंट है वो सबसे लास्ट वाली बेटी लीडिया बेनेट है। सबसे छोटी है और किसी चीज़ में डरती नहीं है।
अपनी माँ की सबसे फेवरेट बेटी है ये। इस लड़की के इंटरेस्ट काफ़ी हद तक अपनी माँ से मिलते जुलते हैं। बकवास करवा लो, लोगों से मेलजोल करवा लो या आदमियों की बातें करवा लो। अट्रैक्टिव तो है, लेकिन लापरवाह भी है। इसकी इसी लापरवाही की वजह से दोनों बड़ी बहनें जेन और एलिजाबेथ अक्सर शर्मिंदा फील करती है। इसके लिए सबसे ज़्यादा डर किसको लगता है? लिजी को, एलिजाबेथ को। वो कहती है कि ये इश्कबाजी में घुस रही है, इसको संभालो। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, इसके फादर जो है लापरवाह किस्म के आदमी हैं, वो इस चीज़ में बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं करते, बिल्कुल भी हाथ नहीं डालते। और बाद में कहानी की एंड में ये फंस जाती है किसके चक्कर में? विक्रम के चक्कर में। ये विक्रम के साथ में भाग जाती है और विक्रम के साथ भागते वक्त इसको इस बात की परवाह भी नहीं होती पीछे से मेरी फैमिली क्या मुंह दिखाएगी पूरी दुनिया को। अब हम बात करते हैं एलिजाबेथ की फ्रेंड शैलोट लूकस की। ये एलिजाबेथ की एक बहुत इंटेलिजेंट, समझदार और अच्छी दोस्त है और इसके प्रैक्टिकल होने की वजह से काफ़ी कुछ शेयर भी करती है एलिजाबेथ इसके साथ। देखो ये किस टाइप की लड़की है, ये सोचती है कि शादी करनी चाहिए एक ऐसे आदमी के साथ में जो फाइनेंशियली स्टेबल हो, फाइनेंशियली सिक्योर हो। ऐसे भी मुंह उठा के हम किसी के साथ में शादी नहीं कर सकते। शैलोट को अपनी ज़िंदगी में क्या चाहिए उसको सब पता है। वो एकदम सीधी चलती है, सटीक चलती है। उसे खुश रहने के लिए क्या चाहिए, किस चीज़ को चूज़ करना है, किसको नहीं करना है। पहले पहले तो जब मिस्टर कॉलिंस इसके पास में आता है और ये उसका ऑफर एक्सेप्ट कर लेती है तो एलिजाबेथ को बहुत अजीब सा लगता है कि इसने, ये बहुत स्मार्ट लड़की है, इसने कैसे मिस्टर कॉलिंस को एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन जब इससे मिलने जाती है तो ये समझ जाती है कि क्यों इसने एक्सेप्ट किया था मिस्टर कॉलिंस को। तो एलिजाबेथ इससे बिल्कुल अपोजिट खड़ी हुई है। वो लोगों को आंकने में बहुत गलतियां करती है, जबकि शैलोट बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। अब हम बात करते हैं मिस्टर कॉलिंस की, जिसके साथ में शैलोट ने शादी की। ये मिस्टर बेनेट का कज़न है और एक क्लर्जीमैन भी है। मिस्टर बेनेट की डेथ के बाद में लॉन्गबर्न की सारी प्रॉपर्टी इसको मिलेगी, लेकिन ये एक बेवकूफ़ आदमी है, चापलूस किस्म का आदमी है और इसको पैसे की जितनी भी सप्लाई मिलती है वो मिलती है लेडी कैथरीन से। देखा जाए तो ये आदमी भी शादी को एक बिजनेस से कम नहीं समझता। पहले जेन और फिर एलिजाबेथ, इन दोनों से रिजेक्ट होने के बाद में जब ये यहाँ पर आया, शैलोट से जब इसने शादी कर ली, तो ये चीज़ें दिखाती है कि इसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है। इसके लिए इंपॉर्टेंट शादी, प्यार व्यार नहीं है, बल्कि इसके लिए इंपॉर्टेंट थी शादी, जो लेडी कैथरीन ने इससे करने के लिए कहा था। एक प्रैक्टिकल औरत को प्रैक्टिकल आदमी मिल गया, एक अच्छी जोड़ी बन गई। राम मिलाए जोड़ी, गधे को मिल गई घोड़ी। बात करता हूं बिंगले की दो बहनों की। एक तो है मिस बिंगले, जो कि स्नॉबिश टाइप की लेडी है, इसे एलिजाबेथ पसंद नहीं है। पहला तो उसकी मिडिल क्लास बैकग्राउंड की वजह से और दूसरा जो डर्सी एलिजाबेथ की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था इसकी वजह से। एलिजाबेथ का सेल्फ पॉजेस कैरेक्टर बहुत पसंद आता है, इस वजह से ये और ज़्यादा चिढ़ती है। बात करें लेडी कैथरीन के कैरेक्टर की, तो एक रिच बॉसी टाइप की नोबल वुमेन है। हुक्म चलाने की बड़ी आदत है इस लेडी को। बताया मिस्टर कॉलिंस को ये पैसे की सप्लाई करती रहती है और ये लेडी डर्सी की आंट भी है। ये लेडी काफी हद तक वैसी ही है जैसे कि बिंगली की सिस्टर है। ये भी किसी तरीके से नहीं चाहती कि एलिजाबेथ की उसके भतीजे से शादी हो। बात करते हैं uncle aunty mister and Mrs Gardiner की। मिस्टर एंड मिसेस गार्डनर जो हैं ये मिसेस बेनेट के भाई हैं। हाँ, कहते हैं कि ये दोनों जो मिस्टर एंड मिसेस गार्डनर हैं ये इन लड़कियों के माँ-बाप से ज़्यादा इनका पालन पोषण करते हैं। एक तरीके से कह सकते हैं कि अगर ये बच्चियां इनकी होती पांचों तो हो सकता है कि ये दोनों अच्छे से पालते। काफ़ी हद तक सपोर्ट करते हैं इस फैमिली को। जॉर्जियाना डर्सी, ये भी एक बहुत ही खूबसूरत लड़की है जो कि डर्सी की सिस्टर है। फरमाती है, पियानो बजाती है और इसको विकम ने पहले पहले इस कहानी की शुरुआत में भगाने की कोशिश की थी। बात करता हूँ दो और सिस्टर्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करती है इस कहानी के अंदर, मैरी बेनेट और कैथरीन बेनेट। मैरी जो है किताबी कीड़ा है और किताबी कीड़े का मतलब यह है कि पढ़ाई ज़्यादा करती है, और कैथरीन बेनेट जो कि चौथी है, लीडिया से बड़ी है, मतलब चौथी बहन है, और ये भी लीडिया के साथ में सैनिकों के यहाँ पे जाती है, जो आर्मी के जो वहाँ पे कैंप वगैरह लगते हैं वहाँ पे जाती है। ये सारे कैरेक्टर थे Pride and Prejudice के। उम्मीद करता हूँ आपको ये चार्ट समझ में आया होगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये सारे कैरेक्टर समझ में आए होंगे। दोस्तों मैंने एक चार्ट बनाकर डिस्कस किया है। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।